वायु परिवर्तन की वजह से इस साल भारत मानसून सीजन में असामान्य मानसून का सामना कर रहा है। नतीजन कई राज्यों में धान की फसलें प्रभावित हुई हैं। कुछ यही हाल पड़ोसी देश नेपाल का भी नजर आ रहा है। मसलन नेपाल में भी इस खरीफ सीजन धान का उत्पादन संकट का सामना कर रहा है। आलम यह है कि सूखे और लू की वजह से मौजूदा समय में धान की फसल पर असर पड़ा है। इससे उत्पादन में भारी कमी होने की संभावनाएं हैं, जिसको लेकर नेपाल के किसान भी चिंतित हैं। वहीं बजट सत्र के दौरान सरकार ने इस वित्त वर्षीय में अनाज उत्पादन एक करोड़ टन से 30 प्रतिशत बढ़कर एक करोड़ चार लाख टन होने का अनुमान जारी किया था। द काठमांडू पोस्ट की रिपोर्ट के अनुसार सूखे और लू की वजह से धान की फसल पर असर पड़ा है। रिपोर्ट में नेपाल के दक्षिणी पश्चिमी तराई के एक किसानों का हवाला देते हुए कहा गया है कि अगस्त में आए सूखे ने उनकी धान की फसल को चौपट कर दिया है। ऐसे में उन्हें नहीं लगता कि वे इस साल की फसल से अपना अन्न भंडार भर पाएंगे। धान नेपाल की सबसे महत्वपूर्ण फसल है। मसलन नेपाल के दो तिहाई से अधिक कृषि परिवारों के लिए धान आजीविका का प्राथमिक स्रोत है। भारत की ही तरह नेपाल में भी जून जुलाई में धान की रोपा धान को रोपा जाता है और नवंबर में उसकी कटाई की जाती है। वहीं द काठमांडू पोस्ट ने अपनी रिपोर्ट में विशेषज्ञों का हवाला देते हुए कहा है कि वित्तीय वर्ष 2022-23 में जलवायु और मानव निर्मित कारकों की वजह से नेपाल में फसल उत्पादन संदिग्ध है। वहीं धान सीजन शुरू होने के दौरान नेपाल में गंभीर खाद का संकट भी घेरा गया था। आलम यह था कि बारिश शुरू हो गई, लेकिन किसानों के पास खेत में छिड़काव करने के लिए खाद ही नहीं था। असल में नेपाल में धान के किसानों के सामने एक के बाद एक संकट आए। पहले जहां किसानों के, के सामने खाद का संकट बना, तो वहीं अब बीते महीनों में कम बारिश, जबकि अगस्त में लू चलने की वजह से धान की फसल बुरी तरह प्रभावित हुई। नेपाल में धान का उत्पादन लगातार दूसरे साल संकट का सामना कर रहा है। इस बार जहां धान के उत्पादन के लिए सूखे और लू ने मुश्किलें बढ़ा दी हैं, वहीं पिछले साल नेपाल के सभी सात प्रांतों में बेमौसम बाढ़ के पानी से पचासी हजार पाँच सौ अस्सी हेक्टेयर में तैयार धान की फसल बह गई थी। और वहीं काठमांडू पोस्ट ने अपनी रिपोर्ट में कृषि मंत्रालय की रिपोर्ट के हवाले से कहा है कि पिछले साल बाढ़ की वजह से करीब आठ दशमलव दो छह अरब रुपए मूल्य का तीन लाख पच्चीस हजार दो सौ अट्ठावन टन धान नष्ट हो गया था और अब इस मौसम में भी धान के खराब होने की खबरें निकल कर आ रही हैं। Bureau report, market times TV.